और मेरे चटोरों कैसे हो आप? आज हम लोग बनाएंगे gravy manchurian. इसको wet manchurian भी बोला जाता है। सुनने में तो ऐसा ही लगता है नॉर्मल मंचूरियन में पानी मिला दिया और बन गया gravy manchurian, लेकिन वैसा नहीं है। इसकी जो ग्रेवी होती है ना बहुत silky बनती है और साथ ही में जो मंचूरियन है वो बहुत नरम बनता है। तो आप ज़रूर से ट्राई kariega. चलिए बनाते हैं Restaurant जैसा gravy manchurian. मैंने यहाँ पर pata gobi ली है। ये छोटी साइज़ की pata gobi थी जिसको आधा काट लिया है। ये कप में दो कप है। इसी के साथ में gajar, gajar ये एक मीडियम साइज़ की gajar थी, बारीक बारीक काटी हुई है। सब चॉपर में चलाई हुई सब्जियां है दोस्तों। ½ cup gajar, दो pyaz और सात आठ beans. ये सारी मेन सब्जियां हो गई। अब फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैंने Adrak लिया है एक इंच, पाँच छोटी lehsun की कलियाँ। इसके जगह आप Ginger Garlic पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें नमक भी डालेंगे, लेकिन नमक की क्वांटिटी कम रखनी है। ज़्यादा नमक अगर डालेंगे तो आपको Maida और Corn flour बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ेगा। Kali mirch भी डाली है फ्लेवर के लिए, और अगर आपको एकदम बाज़ार वाला taste चाहिए तो आप इसमें आधा चम्मच गरम मसाला भी मिलाइएगा, ये ऑप्शनल है। अब इन सभी को अच्छी तरह मिक्स करेंगे, थोड़ा सा मैश भी करेंगे अपने हाथों से ताकि नमक मिक्स हो जाए चारों तरफ। और फिर इसमें हम लोग Corn flour और Maida मिलाएंगे। दोनों की क्वांटिटी पाँच tbsp है, लेकिन ये क्वांटिटी जो है ना कम ज़्यादा होती रहती है, तो शुरू में आप थोड़ा कम डालिएगा। Corn flour और Maida को डालने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स करना है और मैश करना है, इसका आटा बनाना है। लेकिन जब हम लोग क्रिस्पी वाले बनाते हैं ना तो ये Corn flour और Maida बहुत ज़्यादा लगते हैं, अभी हम लोग कम इस्तेमाल कर रहे हैं। थोड़ा बहुत जुड़ने वाला आटा होना चाहिए, अगर ज़्यादा जुड़ने वाला आटा बन गया तो क्रिस्पी बनेंगे। आप देख सकते हो आसानी से ये बिखर रहा है। अब हम लोग इसके मंचूरियन balls बनाते हैं। मैंने तेल गरम करने पहले से ही रखा हुआ था तो तेल रेडी है, इसलिए मैं अभी तेल के ऊपर ही बना रहा हूँ। आप बनाकर पहले से भी तैयार रख सकते हो। ऐसे छोटे साइज़ के बना रहा हूँ क्योंकि जब हम लोग इनको ग्रेवी पिलाएंगे ना तो ये फूल कर थोड़े से भर जाते हैं साइज़ में। थोड़ा सा मिक्सचर लेके अपने हाथों से गोल कर लेंगे और तेल में फ्राई करेंगे। तेल मीडियम गर्म होना चाहिए ताकि ये अंदर से भी सिक जाए। चार से पाँच मिनट में ये पूरे सिक जाएंगे दोस्तों। और आप देख सकते हो शुरू में जो चार पीस डाले थे तब तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म था, वो फ्राई हो चुके हैं, उनको मैं निकाल रहा हूँ। पूरा ब्राउन नहीं करेंगे, सिर्फ गोल्डन ब्राउन करना है, बिल्कुल ऐसे। अब ऐसे ही मैं सारे के सारे मंचूरियन balls बना लूँगा। तो ये चौबीस मंचूरियन के balls बन गए हैं और इनको आपको ज़्यादा फ्राई इसलिए नहीं करना है क्योंकि Maida Corn flour कम डला है ना, अगर ऐसे ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो सब्जियां जलकर काली हो जाएगी, इसलिए हम लोग ने गोल्डन फ्राई किया है। और ये ग्रेवी में जब डलेंगे तो फूल भी जाएंगे थोड़े से और बिल्कुल नरम हो जाएंगे। तो चलिए ग्रेवी बनाते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई गरम करी है।
ये स्टील की कढ़ाई है, आपके पास अगर चाइनीज़ कढ़ाई हो तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टील का बर्तन बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बहुत जल्द, इसी वजह से ये इस्तेमाल किया है। अच्छी तरह हाई फ्लेम पर इसको गर्म करने के बाद हम लोग इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल को भी अच्छी तरह गर्म करना है, मतलब बहुत अच्छी तरह गर्म करना है। और ये बिल्कुल रेडी है। तो अब इसमें लहसुन डालेंगे। ये लहसुन 20 पीस है, मीडियम साइज़ की कलियाँ थी जिसको मैंने चॉपर में काट लिया है। कप में ये वन फोर्थ कप है। लहसुन डालकर 10-15 सेकंड ऐसे फ्राई करेंगे, फिर इसमें अदरक डाल देंगे। बहुत जने को अदरक नहीं पसंद आती है चाइनीज़ रेसिपी में, आपकी मर्ज़ी है, मुझे तो मस्त लगती है इसलिए मैं इसमें डाल रहा हूँ एक इंच और तीन हरी मिर्च भी है। साथ ही में थोड़ा सा नमक और फिर से इसको 10 से 15 सेकंड फ्राई करना है हाई फ्लेम पर। ये तो चलिए छोटी-छोटी सब्जियाँ हो गई। अब इसमें जो बड़ी सब्ज़ी डलेगी उसमें है प्याज और कैप्सिकम। एक प्याज है और आधी कैप्सिकम है जिसको ऐसा स्क्वायर स्क्वायर में काट लिया है। इनको फिर से अब फ्राई करेंगे वन मिनट तक हाई फ्लेम पर। जलाना बिल्कुल भी नहीं है, उस बात का ध्यान रखना दोस्तों। और सॉसेज अब इसमें डालेंगे। सॉसेस में है शेजवान चटनी जो मैंने एक बड़ा चम्मच इस्तेमाल किया है। सोया सॉस वो भी एक बड़ा चम्मच लगेगी। टोमेटो केचप ये भी एक बड़ा चम्मच। टोमेटो केचप से मीठापन आ जाता है, अगर आप ये नहीं डालना चाहते हो तो आप आधा चम्मच चीनी भी डाल सकते हो। जो हम लोग chilli sauce, Schezwan sauce, soya sauce वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये सारी खट्टी होती है, इसी वजह से टोमेटो केचप डाल रहे हैं। एक मिनट तक इन सभी को पकाएंगे। और मैं अभी शॉक हो गया था बिल्कुल बनाते हुए कि क्यों इसमें कलर नहीं आया, इतनी सारी सोया सॉस डाली थी। फिर देखा डिब्बे में उसमें कहीं भी डार्क नहीं लिखा है, इसी वजह से मैं इसमें और सोया सॉस डालूंगा बाद में। अगर आप डार्क सोया सॉस इस्तेमाल कर रहे हो तो एक बड़ा चम्मच इस्तेमाल करना है, अगर लाइट सोया सॉस इस्तेमाल कर रहे हो तो दो बड़ा चम्मच। अभी चिली सॉस बोला था ना तो वो डालना भूल गया, तो अभी डाल रहा हूँ चिली सॉस जो है आधा चम्मच। फिर से इसको अच्छी तरह मिक्स कर कर 10-20 सेकेंड फ्राई करेंगे। सॉसेस को ऐसे पकाने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब चलिए इसमें हरे प्याज डालते हैं। ये मुट्ठी भर मैंने हरे प्याज डाल दिए और थोड़ा सा स्पाइसी ज़्यादा पसंद है बोलकर आधा चम्मच Black pepper, और कलर नहीं आया था ना सोया सॉस का, इसीलिए आधा चम्मच मैं यहाँ पर सोया सॉस भी डाल रहा हूँ। इन सभी को फिर से मिक्स कर कर एक मिनट पकाना है और अब एकदम सही लग रहा है कलर, है कि नहीं। अपना मिक्सचर बिल्कुल रेडी है, तो पानी डालेंगे इसमें। ग्रेवी मंचूरियन बना रहे हैं या wet manchurian बना रहे हैं बोलकर इसमें तीन कप पानी लगेगा। तीन कप पानी साढ़े सात सौ एम एल के आसपास होता है। शुरू में मैंने आधा लीटर डाला है या दो कप डाला है। इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे वरना लम्स पड़ जाएंगे इसमें।
और ये गया तीसरा कप, अपना पानी बिल्कुल डल चुका है, इसको उबाल लेकर आना है। पूरा पानी पानी कर दिया हम लोग ने इसको और ये बिल्कुल सूप जैसा लग रहा है। इसकी ग्रेवी बनाएंगे, उसके लिए यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर इस्तेमाल किया है। अगर ये जो सूप है ना ज़्यादा खट्टा हो चुका है या फिर आपने इसमें कोई सॉस ज़्यादा डाल दी तो तीन बड़े चम्मच भी लग सकता है। कॉर्नफ्लावर में पानी मिलाकर उसकी स्लरी बना लीजिए, बिल्कुल ऐसी लम्स नहीं होने चाहिए बिल्कुल। अपना सूप भी उबलने वाला है। आप इसमें चाहो तो थोड़ी सी एमएसजी भी डाल सकते हो। बहुत सारे होटल आजकल अलग-अलग नाम से भी इस्तेमाल करते हैं। सीजनिंग पाउडर के नाम से भी डालते हैं, फ्लेवरिंग सॉल्ट के नाम से भी डालते हैं, एरोमेट के नाम से भी डालते हैं। आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पर एक चुटकी डाल दिया है सेम taste लाने के लिए। एमएसजी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और ये बस उबलने ही वाला है, तो अपनी जो स्लरी थी ना वो भी इसमें डालकर पकाएंगे। स्लरी डालने से इसका कलर भी लाइट हो जाता है। फ्लेम बस अब हाई रखिएगा, इसको लगातार चलाते हुए इसमें उबाल लेकर आना है। पहले हम लोग आँखों से खाते हैं, तो आप इसमें थोड़ी सी सोया सॉस और मिलाएंगे तो इसका कलर बिल्कुल सही हो जाएगा। अपनी ग्रेवी बिल्कुल रेडी है, तो चलिए अब इसमें हम लोग मंचूरियन के बॉल्स डाल देते हैं, क्योंकि इनको भी पकाना है ना। मंचूरियन के बॉल्स डालकर एक बार मिक्स कर दीजिए और हाई फ्लेम पर दो मिनट इनको साथ में उबालना है। ऐसे करने से क्या होगा, अपने मंचूरियन के बॉल्स नरम हो जाएंगे, थोड़े बहुत गोल भी हो जाएंगे और बहुत टेस्टी लगेंगे खाते समय। देखिए कैसे राउंड राउंड हो रहे हैं। अपनी ग्रेवी भी बिल्कुल रेडी है और अपना मंचूरियन भी सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए अब सर्व करते हैं। सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई kariega. बहुत ज़्यादा नरम मंचूरियन बनते हैं और जो ग्रेवी है वो भी silky बनती है। बाज़ार के बिल्कुल चिड्डे लगेंगे जब आप ये ट्राई करोगे तो। फ्राइड राइस, नूडल्स सबके साथ मस्त लगेंगे ये मंचूरियन। तो ट्राई कर कर कमेंट ज़रूर से kariega. कैसी लगी रेसिपी दोस्तों कमेंट ज़रूर से kariega. मैं तो बोलता हूँ आपको ये बाज़ार से ज़्यादा अच्छा लगेगा। अच्छा लगा तो लाइक बटन और दोस्तों के साथ शेयर करना है। नहीं अच्छा लगा तो सैड इमोजी और डिसलाइक बटन क्लिक करना है। मिलता हूँ जल्द एक और वीडियो के साथ। ध्यान रखिएगा। और CookingShooking का जो लोगो है ना, उसके बगल में एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसको क्लिक करना है। उसके बगल में एक फिर एक घंटी आ जाएगी, उसको भी दबाना है ताकि आपके फ़ोन में घंटी बजे जब भी मैं एक नया वीडियो डालूँ। Bye bye.